सेना परमुख जर्णल मनोज मुकुन नर्वने गुरुवार को दुनिया के सबसे उच्छे युदशेतर सियाचिन पहुचे सेना परमुख का पत संभालने के बाद जर्णल नर्वने पहली बार यहां पहुचे उन्होंने जवानों के साथ नाश्टे पर चर्चा की सेना परमुक ने सियाचिन युद समारत पर सैनिको कोश्च धांजली भी दी उनके साथ उतरी सेना के कमांडर लेफटिनेट जर्नल रनवीर सिंग भी मौजूद थे सेना परमुक ने कहा कि हम जानते हैं कि यहां तैनात हर जवान बेहत कठिन और विशम परसितियों में काम करता है हम यह शुनिशित करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ जवानों को जो कुछ भी आवश्यक है उन्हें उपलब करवाया जाए उन्हें बहतर कपड़े और राशन सब दिया जाए बता दे कि नए सेना पर्मुक के तोर पर पदभार संभालने के बाद चर्नल मनोज मुकुन नर्वने ने आतंकवाद को लेकर पडोसी देश पाकिस्तान को दो टुक शब्दों में कहा कि उसका यह पैंतरा अधिक दिनों तक नहीं चल सकता है सेना पर्मुक ने कहा कि भारत के पास पाकिस्तान के उकसावे या उसके द्वारा प्रायोजित आतंकवाद के किसी भिकृते का जवाब देने के लिए कई सारे विकल्प है अगर पाकिस्तान आतंकवाद को नहीं रोकता है तो हमारे पास इतिहातन आतंकी अड़ों पर हमला करने का अधिकार है जर्नल नल्वने देश के 28 सेना परभुख है उन्होंने जर्नल विपिन रावत का स्थान लिया है जिने देश का पहला चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ न्यूक्त किया गया है पत संभालने के बाद जर्नल नल्वने ने कहा कि हमने राज्य प्रायोजित आतंकवाद के खिलाफ द्रिड संकल्पित डंडाक्मक जवाब के रन्निती बनाई है पाकिस्तानी सेना की राज्य प्रायोजित आतंकवाद से ध्यान हटाने की सारी कोशिशे नाकाम हो गई हैं पॉस्तेनले देखने की सेंडिय रहना की सिर्णी की सिर्णी रहना की साथें नाकाम वेढ़ गई हैं। तो इसे चीफ अढ़ने किते हैं किनी का मेराज़ पारणा केथे लेगे लिए। J.B.D. B.D. क्वेत्स लाइ हैं। ऐसे ही लेटेस को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाल